यदि आपको यूपी की vidhwa pension योजना का लाभ मिलता है या vidhwa pension का इंतज़ार कर रहे हैं तो आप घर बैठे ही vidhwa pension का पैसा चेक कर सकते हो, पेमेंट स्टेटस देख सकते हो कि पैसा मिला है या नहीं मिला है। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि अभी फ़िलहाल जुलाई, अगस्त और सितंबर की vidhwa pension का पैसा डाला जा रहा है, तो इसको आप घर बैठे ही चेक कर पाएंगे कि आपको पैसा मिला है या नहीं। कैसे आप चेक करेंगे पूरा प्रोसेस आगे वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ऐसे ही वीडियो की जानकारी पाने के लिए। सबसे पहले आपको इस website पर आ जाना है sarkariyojanaguru.in। इसके बाद यहाँ पर देखिए दिया हुआ है how to check vidhwa pension payment status, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप सीधे इस पेज पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर पूरा प्रोसेस बताया गया है कि आप vidhwa pension का पैसा कैसे चेक कर सकते हो। सिर्फ अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को दर्ज करना है और आपके सामने vidhwa pension का पेमेंट स्टेटस खुल करके आ जाता है। तो इसके लिए आपको नीचे आना है। नीचे आप आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डीबीटी स्टेटस ट्रैकर का, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको कैटेगरी में सिलेक्ट कर लेना है एनी अदर एक्सटेंशन सिस्टम, इस ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। एनी अदर एक्सटेंशन सिस्टम, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको डीबीटी स्टेटस में पेमेंट को सिलेक्टेड रहने देना है। इसके बाद यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जो पंजीकरण संख्या है आपकी vidhwa pension की, उसको आपको यहाँ पर दर्ज करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा को फिल करना है, सर्च के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सर्च करेंगे पेमेंट, यदि आपको पेमेंट मिला होगा तो आपका पेमेंट डिटेल खुल करके आ जाएगा। यदि पेमेंट नहीं मिला होगा तो आपको नो रिकॉर्ड फाउंड कुछ इस तरीके का खुल करके आएगा। अगर आपका नो रिकॉर्ड फाउंड लिख करके आता है तो आपको वेट करना है, जब भी पेंशन का पैसा आएगा तो आपको पेमेंट देखने को मिल जाएगा। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का पेमेंट डिटेल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस तरीके का पेमेंट डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन आईडी, बेनिफिशियरी का नाम, पेंशनर्स का नाम, बेनिफिशियरी कोड, स्कीम कोड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, किस स्कीम का पैसा है यहाँ पर आप देख पाएंगे। इसके बाद कितना अमाउंट मिलेगा मिलेगा आपको यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे। पेमेंट का रिक्वेस्ट कब डाला गया है, वैलिडेशन स्टेटस क्या है, फंड अप्रूव्ड है या रिजेक्टेड है या अंडर प्रोसेसिंग में है, यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे। फंड अप्रूव्ड है या रिजेक्टेड पेमेंट हुआ है या अंडर प्रोसेसिंग में है। अगर आपका अंडर प्रोसेसिंग में है तो आपको वेट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका ट्रेजरी स्टेटस, ये भी आपका यस होना चाहिए। यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो फाइल स्टेटस के कॉलम में बैंक रिसीव लिखा होना चाहिए। यहाँ पर देखें तो पेंडिंग एट पीएफएमएस दिख रहा है। अगर आपका बैंक रिसीव लिखा हुआ है तो आपके बैंक के खाते में पैसा पहुंच गया है। नीचे आप आएंगे तो सारे ऑप्शन के बारे में बताया गया है, यहाँ पर आप पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं क्या क्या आपका होना चाहिए। फाइल स्टेटस के कॉलम में यदि आपका पेंडिंग पेंडिंग पेमेंट पेंडिंग आ रहा है तो आपको वेट करना है, सेंड टू बैंक आ रहा है तो आपको वेट करना है। बैंक रिसीव होना चाहिए, अगर बैंक रिसीव लिखा हुआ है तो आपके खाते में पैसा पहुंच चुका है, आप अपने अकाउंट को चेक करना है। ट्रेजरी साइंड आपका लिखा होना चाहिए। तो ये पूरे ऑप्शन बताए गए हैं, आपको इसको पूरे डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से आप विधवा पेंशन का पैसा घर बैठे ही चेक कर पाएंगे। आशा करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई हुई। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों साथ शेयर कीजिए। Thank you.